इस दुनिया के इतियास में ऐसे कई लोग हुए हैं जिनका जीवन समाने तो दूर कश्टों से भरा हुआ था जिनको भगवान ने नॉर्मल नहीं बनाया आप और मेरी तरह फिर भी उन्हों नो रुचाहियों को छुआ कैसे बस अपने आत्मबल से अपनी मेहनत से शायद आप और मेरे में से जाने कितने लोग सब को छोते वे भी भगवान को कोशते रहते हैं इसी बात को कोच से रहते हैं कि भई उसके पास बड़ी गाड़ी और मेरे पास छोटी क्यों उसके पास इतना बड़ा बंगला और मेरे पास जोपड़ी क्यों उसके पास सनी लिओनी और मेरे पास गल्फरेंड तक नहीं उसके पास इतना बड़ा बिजनस और मेरे पास नौकरी तक नहीं पर शायद हम भूल जाते हैं guys कि कश्ट, अर्चने, सुख, दुख ये सारे न एक सिखे के दूपहलू हैं एक पईये के समान दोनों टर्म बैटन आते रहते हैं और इन सब चीजों को experience करके, बरदाश करके, इनसे सीख के आगे बढ़ना ही हमारा करतव वे है इनफेक्ट ऐसे कई कहानी है, ऐसे कई लोगों की जिन्नों ने ऐसी अर्चनों का बखूब ही सामना भी किया और उचाईयों को भी छुआ क्योंकि यही लोग होसला कभी नहीं आरते और बन जाते हैं दलीप सिंग राना से दग्रेट खाली की आज बात करेंगे दग्रेट खाली की जो पैदा ही हुए एक बहुत बड़ी परिशानी को लेकर पर जिनोंने इस परिशानी को यह अपनी ताकत बना डाला गैज बात करेंगे आज दग्रेट खाली की जर्नी की उनकी लाइफ से जुड़ए ऐसे हैरान कर देने वाले किस्ते शायद जो आपने कभी भी उनके बार में सुना ही नहीं होगा गैज लेट 1980s में जब मैं बहुत चोटा था पर बहुत चोटी उमर में भी WWE का बहुत बड़ा फैन था तब केबल टीवी में आता था और कभी भी शाम का वो एक घंटा में छोड़ता नहीं था और तब इन सारे सितारों को देखकर बस यहीं लगता था कि काश क्या मैं कभी इंको लाइव देख पाऊंगा फिर मेरा सपना पूरा हुआ दो बार मैंने लाइव WWE देखी इंडिया में हमेशा सूचता था क्या इंडिया का कोई रैसलर किसी में इतना दमखम है क्या कोई इंको टक्कर दे सकता है फिर 2006 में जब खाली ने अंडर्टेकर को अपने हाथ से जो चपत मारी और अंडर्टेकर जब डिफेंसलेस हो गया है तब लगा कि वाओ ये बात हुई न खाली ने इंडिया को रफेंड के व्रेजन के डव्री यु में और रूड्टेकर की इंडियाम क कितनी जबरता सो सकती है WWE कितना पे करता है उनको Big Boss जैसे Reality Show ने कितना पैसा दिया उनको क्या सीक्रेट है उनकी Instagram पे वाइरल हो जाने की क्या सीक्रेट है कैसे हुए क्यूं हुए आप में से कई लोगों ने ये डैंक कमेंट्स पड़े होंगे लोटपोट हो गया होगे यूट्यूबर्स के वीडियोज देखे होंगे कुछ रोस करते हुए कुछ रिस्पेक्ट देते हुए पर ये वीडियो थोड़ा स्पेशल होगा यहां आपको पता चलेगा कैसे बना दलीप सिंग राना एक छोटे से शेर से निकलके The Great Khali Let's go इस सेग्मेंट में कुछ दस फैक्ट्स में आपको बताने वाला हूँ और ये फैक्ट्स बड़ा हरान करेंगे आपको क्योंकि The Great Khali की भी लाइफ एक आइसबग की तरह है उपर तो थोड़ा ही है नीचे ये इनसान बहुत गहरा है तो चली उँगी गहराई नापते है गैज आप सब दलीब सिंग राना को दो ग्रेट खाली के नाम से जानते हैं पर शाद आपको ये नहीं पता होगा जब उन्होंने अपना प्रो रेस्लिंग करियर शुरू किया सबसे अच्छा लागा विच इस ओल अबाउट एटरनल एनरजी गैस दे ग्रेट खाली इंडिया की नहीं पूरे ग्लोब की प्राइड है और वो शायद कई लोगों को नहीं पता होगा कि 2014 में US के एक नैचुरलाइस सिटिजन बने और इसका मतलब यह है कि वो इंडिया की सिटिजन अब नहीं है हाँ वो इंडिया की सिटिजन नहीं है क्योंकि इंडिया ड्वल सिटिजन शेप लाउन नहीं करता तब उनके खिलाफ इलेक्शन कमिशन में लिटर भी लिखा गया कि he should not be able to campaign but guys मैं यह समझता हूँ कि जितना कोई और इंडिया नहीं उतना ही the great खाली और यह आपको पदा चलेगा जब यह वीडियो पूरा देखेंगे तब उनके बस बहुत बड़ी opportunity थी US में रहे कि अपने business को flourish करने की पर कैसे उनके अंतर का Indian है वो में शब भार आता रहा और इसी की वज़े से वो आये इंडिया वोपेस 2015 में जब उन्होंने CWE को form किया जिसका पूरा नाम है Continental Wrestling Entertainment उसको WWE के ही नक्षे कदम पे उन्होंने चलाया promote भी कुछ वैसे गया Indian और मासी अपील के साथ कुछ ऐसे gimmicks करके जिन्होंने रात और रात इस YouTube चैनल को CWE को बहुत ज़्यादा popular कर दिया मास इसके बीच में इंफेक्ट वो जो काम कर रहे हैं उसी की बदौलत कई ऐसे wrestlers जा रहे हैं और गए है WWE के development center में जहां से trainer हो के वो बहुत ही जल्दी WWE में फिर सेंडिया को represent करेंगे और credit जाता है सिर्फ दा ग्रेट काली तो guys बात करते हैं उनकी physique की उनकी body type की guys वो 7 feet 1 inch के हैं और इतना बड़ा कद ही नहीं उनका shoe size है न वो भी 18 number है मेरा size 8 है मतलब double से भी जादा guys उनका जो हाथ हो कहा जाता कि normal इंसान के कर दो हाथ जितना हो उनका एक हाथ है उनका मतलब हाथ इतना विशाल का है कि आपके गले को पकड़ लें तो बस आप यही सोच़ो आपके चाइन चुनने के लिए मैं जरा सा जुका क्या आपने तो मेरी ही इतने लंबे हैं कि कुछ यूट्यूब क्रीटर्स को उनके सामने खड़ा कर दिया जाए तो कैसे लगेंगे साइमन, कैरी मिनाटी, पीपोए, थगेश ट्रिगर इंसान या मिथपैग सब ही उनके सामने बच्चे ही लगेंगे guys आपके वजन की बात करें तो करीबन 400 pound most part of his active wrestling life he was weighing around 150 to 180 kg जो कि बहुत ज़्यादा है पर उसी से ज़्यादा है उनके diet guys उनके diet आप सुनेंगे तो आप हरान रह जाएंगे जितना वो खाते हैं राउंड 11,600 calories जो कि मेरी शाइच साथ दिनों की diet है breakfast में चार लीटर दूद जो लीटर जूस दस अंडे और सौ ग्राम ड्राइ फ्रूट लंच में एक किलो चिकन दस रोटी और फिर डिनर में फिर से चार लीटर दूद दस फ्लीट ब्रेड छे अंडे और फिर उसके तो पासो ग्राम आईस क्रिम और बहुत कुछ और गैस इस गैस नाधिंग शौड़ अफ़ बीस्ट खाली की फैमली में कुल मिला के साथ भाई बैन हैं पर कोई भी कट-काठी में या स्टिंथ में खाली जैसा नहीं है और गैस इसलिए यह आवा आते हैं कुछ सीरियस बातों के कि ऐसा क्यूं है कि बस खाली ही ऐसे निकले उनके बाकी के भाई बैन ऐसे नहीं है तो गैस आपको मैं बता दूँ कि इंसान जो उपर से बहुत विशाल काई भीम काई डराना दिखता है या बहुत कड़क और बहुत स्ट्रॉंग दिखता है वहीं अंदर से एक ऐसी बिमारी से जूझ रहा है बचपन से जिसको बोलते है अक्रोमेगली इसको जाइगेंटिजम भी बोलते है गैस जो कि पिटूट्री ग्लैंड में ट्यूमर हो जाने से होता है जो कि एक्सेसेफ ग्रोथ हार्मोन से होता है और गैस इसके कई परिणाम भुगतने पड़ते हैं आपको पूरी लाइफ और खाली बाहर से ना दिखाएं पर हमेशा से जूचते रहें इस बिमारी से उनकी brain surgery होई उनकी knee surgery होई इस पे आगे आएंगे जब उनकी timeline की बात करेंगे पर वो कभी भी इस बिमारी से नहीं हारे कई शायद आपको नहीं बहुता होगा अंदरे दजायन जो 7 foot 5 inch के थे जिनका वज़न आराउं 240 kg था वो भी अक्रोमेगली से ही पीड़ी थे और वो भी इस दुनिया से अक्रोमेगली की वज़े से ही गए थे जब उनका heart fail हो गया था क्योंकि इस बिमारी से कभी heart fail होता है तो कभी diabetes हो जाती है कभी vision loss होता है या कभी arthritis हो जाता है और तब ही आपने कई बार देखा होगा जो उनकी टांगे है वो धंग से चलने ही पाते कई लोगों का मजाख उडाते है जब वो wrestling के world में आये तो 3-4 साल के बाद ही उनकी ये problem बहुत जादा बढ़ गई थी जिसके बाद उनको surgery's करवानी पड़ी पहले knee surgery 2010 में उसके बाद brain surgery 2012 में जब उनका tumor निकाला गया पर ये शायद लोगों को नहीं पता और उसके बाद भी उन्होंने हार नहीं मारी wrestling से जुड़े रहे उनको एक comic character मिला जिसको उन्होंने बली बाती जिया जब वो APW में थे उनके साथ एक दड़नाख हाथसा भी हुआ ब्राइन ओंकर करके एक wrestler से जो concussion के बाद भी उनके साथ train कर रहे थे उनकी मौथ हो गई उनसे लड़ते लड़ते बहुत लोगोंने कोशिश करी कि ये सारा blame जो है ग्रेट खाली पर जो सच है न वो resurface करी जाता है और इसलिए जो loss उट था APW पर वो प्रूव हुआ कि उनकी kailessness की वज़े से था जिससे APW को around 1.3 million dollars देने पड़े रेसलर की फैमिली और दे ग्रेट खाली पर राइट फुली कोई हिल्जान नहीं आया कई बार जो सच्चा इंसान होता है भगवान उसके साथ खड़ा रहता है और इससे पहले guys उनकी quick time capsule की बात करें या उनकी instagram की secret के बारे में बात करें बात करते हैं उनकी earnings की कितना कमाते हैं great खाली guys उनकी movie get smart जिसमें rock भी थे यहना halfway भी थी वो भी बहुत बड़ी hit रही blockbuster रही पर उनको pay around 1 करोड रुपिया किया गया पर जहां उनकी नहीं सबसादा पैसे कमाए वो उन्होंने Bollywood film से कमाए पर जब लोगोंने उनसे पूछा कि फिर आप क्यों Bollywood में इतनी फिल्में नहीं करते जबकि आपको इतने सारे offer आते हैं तो उन्होंने का क्योंकि जो loyalty है वो wrestling के साथ है जो उनकी loyalty है वो WWE के साथ है वो travel नहीं कर सकते गयजा source कहते हैं कि Bollywood film में उनको 2 करोड रुपे मिले वहीं वो कहते हैं कि उनको करीबन half मिला इसका Hollywood film में Camus that he did got him around 150,000 डॉलर्स जो कि करीबन 1 करोड रुपे होते हैं पर उनका biggest break guys आया 2010 में जब उन्होंने Big Boss किया Big Boss ने उनको पर हफता 50,000,000 रुपे दिये माना Pamela Anderson उसी सीजन में करीबन 2,5 करोड ले गई 3 दिन के पर 50,000,000 पर वीग भी बहुत ज़ादा थे वहीं बॉलिवूड में बारा हफते रहे Big Boss के घर में अगर पैसो की बात करिये रहे हैं तो आप यह सो रहे हैं WWE कितना पैसा देता हूं का So guys, for most part of his active career in wrestling, he was paid on an average around 1.4 million dollars including all the promos etc जो की Indian value में अगर देखा जाया है तो साल का around 10 करोड रुपे होता है which is very very good So guys, यह थे कुछ interesting case से The Great Khali की life से और अब बात करते हैं उनके time capsule की और फिर आएंगे उनके Instagram के secret के बारे में Guys, दिल थामके यह quick time capsule होने वाला जो उनकी life से आपको बुरे ढंग से रूब रूब करवा देगा उनका जनम हुआ 27 August 1982 को धिरैना टाउन में सिर्मौद डिस्ट्रिक्ट हिमाचिल प्रदेश में जो कि शिमला से बस 200 km दूर है Guys, उनका बच्पन बहुत कश्ट से भरा पड़ा था बिकाज उनकी जो family थी they were not very well to do Guys, उनके पिताजी के पास उनकी schooling के भी पैसे नहीं थे करीबन डाई रुपे थी उनकी fees पर वो भी नहीं दे पारे थे अपने family का साथ देने के लिए उन्होंने पत्थर तोड़ने का काम शुरू किया उन्होंने gardening करी 1990s के शुरू होते ही उनको अपनी पहली job मिली as a security guard शिमला में पर वहाँ उनको एक निया interest मिला उन्होंने अपनी कमजोरी को अपनी strength में तबदील करने की सोचा उन्होंने बच्पन में guys बहुत बुलिंग सही थी अपने शेर वालों से अपने दोस्तों से कभी उनकी jaw line के बारे में कभी उनकी शकल के बारे में कभी उनकी जीब के बारे में अपनी कमजोरी को strength बनाना था great खाली को उन्होंने body building शुरू करी उन्होंने अपने को fit रखना शुरू किया बहुत अच्छे diet लेनी शुरू करी और तब 1993 में former police chief MS भुलन ने उनको spot किया और उनको पंजाब police में शामिल कर लिया इस 95 और 96 में खाली ने Mr. India का title भी जीता और बहुत popular हो गया है इस title के जीतने के बाद खाली एक बार TV देख रहे था उनको लगा कि कोई movie चल रही है पर उनके दोस्तों ने बताया कि WWF है ये film नहीं है और उनका interest कही नहीं इस wrestling की तरफ बहुत जादा बढ़ गया इस Punjab police में रहते रहते उनको धेर सारा support मिला ट्रेनिंग के लिए पर उसके सासत बहुत अर्चने भी उन्होंने face करी उन्हों ट्रेनिंग करने के लिए जब बात करी अपने chief से तो उन्होंने उनको मना कर दिया क्योंकि उनके mentor नहीं चाहते थे कि वो यहां से अमेरिका जाये पर वो भी हार नहीं मानने वाले थे उन्होंने अपना मनूप बना लिया था वो ट्रेनिंग करना चाहते थे US जा के और वो कहे इस वक्त वो 20 साल के थे और 7 ओक्टूबर 2000 में उन्होंने यहां की ट्रेनिंग भी हुई और साथ उन्होंने प्रोमोशनल मैचेस भी लड़े यहां का रिंगनेम दिलीप सिंग ही था इस दाली सेज और गैस यहीं अमेरिका में रहते रहते हैं ट्रेनिंग करते करते EPW के साथ उनकी शादी हुई 2002 में हरमिंदर कौर से जिनके साथ उनकी एक बेटी में हैं और बहुत ही प्यारी बेटी हैं उस पे आएंगे बाद में उसके बाद 8 महीने के लिए एक शॉर्ट स्टिंट उन्हों ने WCW में किया पर वो WWE ने खरीद लिया तो उसके बाद वो New Japan Wrestling में गए New Japan Wrestling में उन्हों ने एक टॉलेस टीम बनाई वर्ल्ट की टॉलेस टीम जायन सिल्वा के साथ जिनकी हाइट उनसे भी एक इंच बड़ी थी उस वक्त का उनका शरीद देखेंगे तो लगता है कि अगर वो उस वक्त WWE में होते न तो ब्रॉक लेसनर या कोई भी रेसलर उनके सामने टिक नहीं पाता इतियास रज देते हैं खाली पर उनको कुछ वेट करनी पड़ी ब्राइन ओंक की इंसिदेंट के बाद WWE ने जाहें ट्रस दिखाया पर उनको ले नहीं पाया पर 2006 में वो दिन आए गया जब WWE ने उनको बुलाए लिया क्योंकि उन जैसा रेसलर WWE को चाहिए था और जैन्वरी 2006 में उन्होंने डिवलोप्मेंट सेंटर और WWE डीप साउथ रेसलिंग में अपने कदम रखे पर बहुत ही जल्दी इन एप्रिल इसल्फ ही वस दिम्ड रेड़ी फॉर बिगेस रोस्टर और WWE विच इस WWE SmackDown जहां उनका सामना पहले ही अपिरेंस में हुए Undertaker से जिनको उन्होंने एक वार में नीचे लिटागा ये मूव वही मूव था जिस उन्होंने अपना करियर खतम भी किया इस वक खाली 34 साल के थे बहुत जल्दी ही The Great Khali World Heavyweight Champion भी बने जब Edge को अपनी Championship वेकेट करनी पड़ी थी और बहुत सारे Legends को हराते गए पर गैज जो बिमारी थी एक्रो मैगली गैज कहते हैं कि 35-45 साल के बीच में ये बिमारी अपना रंग दिखाती है जो भी Body Parts, जो भी Joints बहुत ओवर ग्रोव हो चुके थे excessive growth hormone की वज़े से वो अब धीले पढ़ने शुरू हो जाते हैं और यही हुआ Great Khali के साथ अपने career के peak पे 2010 में उनको knee surgery करवानी पड़ी 2012 में उनको brain surgery करवानी पड़ी और obviously guys इसके चलते चलते की जो performance सी fights में वो कम हो गई जिसकी वज़े से उनके character को change करना पड़ा giant से वो अब एक comic icon बन गए पर WWE उनको जाने नहीं देना चाहती थी विकोस ऐसा giant कौन खोना चाहेगा उनको किस scam segment दिया उनको tooth fairy बनाया उनको ऐसे segment दिये जिन्नों ने लोगों को बहुत manoranjan किया कई लोग सोचते हैं कि ग्रेट खाली है ना उनमें दिमाग नहीं जब उनकी ऐसी entertaining acts देखते हैं पर ग्रेट खाली जब आपकी दालब ने दुज़रा 10 में आए तब रजत शर्मा भी हरान रहागा है जब रजत शर्मा के हर सवाल के बखुबी जवाब ये दगरेट खाली है क्या जादा पसंद आपको मार पिटाई या ये किस्विंग वाले सी आपको क्या पसंद जा रहा है आप बताई ये उनने बताई दो नौप बताई इसमें जरा सब पानी डालेंगे तो ऐसा लगेगा कि ये ये बिलकुल खून बन जाएगा जो ये चीज़े है ना ये मैरी साथ से फिल्म वे काम आती है मैं लिए ना इस सीरियोस लगे इन फैक 2010 में जब वो बिग बॉस में आये है तो लोगों को लग रहा था कि भाई इंको गुसा आ जाएगा ये सर्वाइव नहीं कर पाएंगे पचास लाग पर वीक दिया बिग बॉस ने वो सो रहा थे एक दो अफते में निकल जाएंगे हमारी प्रोमोशन हो जाएगी पर खाली टिक गए और खाली जितनी लडाईयां भी हो रही थी उनको भी नहीं होने देते थे गाइस खाली ऐसे जमें कि रन अरब बनके निकले बिग बॉस सीजन चार में गाइस 2014 में जैसे मनें पहले भी बताया वो यूएस सिटिजन बन गए पर 2015 में उनका दिल नहीं माना वो भारत वापिस आये वापिस आके उन्होंने जालंधर पंजाब में CWE को फॉर्म किया जहां वो रहते हैं और जहां से अपने बिजनस भी चलाते हैं और यहां से इंडियन रिस्लिस को ट्रेन करके WWE के US के डिलेप्में सिंडर में भेजना शुरू किया गाइस WWE के लिए उनका लास मैच था 2018 में और इसी साल 2021 में उनको WWE के Hall of Fame में शामिल किया गया जो कि Wrestling के वर्ल का सबसे बड़ा ओनर है गाइस आपने उनकी जीवन की इस टाइम लें कैपसुल को तो जबा लिया होगा उनकी जर्नी को डाइजेस्स कर लिया होगा पर उनकी इंस्टाग्राम के गेम के बारे में बात करने से पर इस गरीट खाली जितने शरीर से बड़े हैं जितने पॉपलर हैं जितना रुदबा है उनका पर तब भी बहुत काम रहते हैं कोई उनको criticize भी करे तो हस के बोलते हैं और जब भी कोई उनकी तारीफ करता है तो शुकरिया बोलते हैं बहुत ही humility के से अब आते हैं जो हुआ करीबन एक सेटेट महीने पहले इंस्टाग्राम पे खाली हो गए वो वाइरल डैंक कमेंट्स की बरपूर लहर दोड़ गई उनके इंस्टाग्राम पे ऐसी कि इसी महीने के पंदरा दिनों में ही उन्होंने करीबन half a million followers गें की इंस्टाग्राम पे और करीबन एक million followers in last two months उन्होंकी majority of engagement पेशले दो तीन महीने में आई है तो इंस्टाग्राम पे किसी एक wrestler का viral हो जाना क्या normal है? नहीं बिलकुर normal नहीं है कैसा हो जाता है? हाँ हो जाता है पर गाइस खाली के साथ ऐसा बाइकस नहीं हुआ, बाइचान्स नहीं हुआ इस गाइस बीन अजीनियस इल तेल यू हाँ जब खाली के साथ इंजिरीज हुई जब उनकी सजरीज हुई तो उनको एक कॉमिक करेक्टर दिया गया और बहुत सब्प्राइजिंगली जो खाली का किस कैम करेक्टर है और जो खाली का जो कॉमिक करेक्टर है वो बहुत जादा रात रात फेमिस होगा उन्होंने जब ऐसे करेक्टर्स कीए तो Vince McMahon और Triple H को यह पता था कि खाली is not just a giant he is a create comedian जिनको बली भादी से बता है कैसे अपने विशाल काय शरीर को बेशना है गैज उन्होंने कहीं न कहीं बताया पर शायद लोग पकड़ नहीं पाया उन्होंने आपकी दालत में भी बताया रजाच शर्मा को कैसे इस जस्ट अ क्यारक्टर उनको इंग्लिश आती ऐसा नहीं है वो इंग्लिश समझ नहीं सकते यह इंग्लिश बोल नहीं सकते और वही उन्होंने इंस्ट ग्राम पे शरू किया गाईज इनफाक जब स्रीड़ू यह उन्होंने फॉर्म करी तो जिस तरह के उन्होंने गिमेक्स करे गाईज उनको ऐसे व्यूस मिले रातो रात मिलिश और मिलिश ओफ यूस मैं से 5 मिनट लेट गवा था अपने ही दम पे CWE को प्रोमोट किया और इतने सारे व्यूस इतने सारे मिलिंस अप्स्राइबर उनके YouTube चैनल पे बिवकर इस लर्न दिस आप इंटेंमेंग्स फ्रूम तो ग्याइज वही हूंका जीनियस वो इंस्टग्राम पे लेकर है और गैज एक और चीज है कि जिस पोस्ट पे उनके कोमेंट्स आते हैं या इंगेजमेंट आती हो उसको रिपीट करते हैं यह पहली बार हुआ थे इंस्टग्राम पे लोगों वह समझ नहीं आता था ता कुछ लोगों को यह समझ नहीं आ रहा था कि this guy is a genius he knows he is getting engagement he knows Instagram engagement से चलता है तो why not डालो फिर से post कोई ना कोई तो viral होगा और गैस जब उन्होंने reels डालने शुरू करी उन्होंका जो पहला reel viral हुआ वो था ये जिस पर करीबन 1 million likes भी आए उसके बाद उन्हों को समझ में आ गया किस तरह के reels डलने है और उन्होंनों जो next reel डाला बाला बाला वो बहुत फिर मस होगा फिर जो dank comments सी उन्की बाड़ सी आ गई गैस में का जो महीना था वो जो dank comments बढ़ते ही गए गैस उन्के जो likes हैं जो उन्की pictures उन्के post पे जो engagement वो ऐसी बड़ी कि बड़े-बड़े उनके जो साथ के superstars हैं उनकी भी इतनी likes और उनकी भी इतनी engagement नहीं है जो कि बहुत surprise कर देने वाली बात थी और गैस खाली रुके नहीं और जब भी कोई भी एक family picture होती थी या कोई भी serious picture होती थी उस पे वो comments बहुत जादा creative निकले और मैं ये बोलूँगा कि I'm so proud of some of the people on social media that who respected in fact कई ऐसे YouTubers जोनोंने बार-बार video content बनाया पर साथ-साथ ये भी बोला है भी no disrespect तो मेक्षोर काई श्यावर बोली मत करो ग्रेट खली सर को रोस्त नहीं कर रहे हैं पर जब भी उन्होंने अपने इंदाज में अपनी रील डाली तो उस पे डैंक कोमेंट्स आया और खाली ने लोगों को बताया भरपूर शुक्रिया कि उनको मजा आ रहा है कई लोग ना बोला कि ये डैंक कोमेंट्स क्यू कर रहे हैं पर शयद लोगों को नहीं पता था डैंक कोमेंट्स चाहते हैं खाली यही तो चाहते हैं engagement यही तो चाहते हैं और क्यों क्यों इस खाली को पता था कि जब ऐसे engagement बढ़ती रहेगी तो उससे एक तो CWP प्रमोट होगी और साथ-साथ वो कुछ अपनी अंदाज में ब्रैंड को प्रमूट करेंगे और उनका जो ब्रैंड का अगर आप caption देखे तो आपको पूरी picture clear हो जाएगी कि खाली का ये marketing genius है उनका दिबाग खुद अपने दम पे without any company's help he has done it all by himself guys so guys this is my decode this is the secret of his instagram getting viral it's not by accident सोची समझी marketing strategy है जो कि बहुत बड़े-बड़ी companies भी नहीं कर पाती मुझे ज़रू बताना ये देख कर कि आप अपनी हसी को control कर पाए या नहीं comments में बताना और guys these some of these comments are really hilarious guys जादे-जादे लेगो मैं तो इनके comments पढ़ रहा हूं comment box में सबसे best comment जो आपको लगा खाली भाई के लिए वो जरू आप comment में लिखना मुझे लगता है जो भी उमको attention मिल रही है बिल्कुल rightfully मिल रही है guys इसी attention की विज़े से मुझे लगता है शायद वो वापस किसी film में आए या वो मुझे लगता है in fact he should also collaborate with one of the YouTube creators आपको क्या लगता है आप मुझे जरू comments में बताइएगा कौन सा ऐसे YouTube creator है जिसके साथ आप खाली भाई को collaborate करते वे देखना चाहते हैं जरू बताइएगा तो मेरी जो coverage आए hope आपको पसंद आई हो आपको मज़ा आया हो ये वीडियो देखकर जितने भी लोग पूछ रहो है आपके circle में कि भाई ये the great खाली का चल क्या आ रहा है social media पे तो उनको ये वीडियो जरू शेयर कर देना और guys do support us अगर आपको लगता है इस वीडियो में महनत लगिए तो you can support us by just becoming a member guys the lowest tier gives you some special emojis जिसको मैंने कस्में इसकी है और जिको मैं use करता हूँ comments में आप भी use कर सकते हैं अगर आप member बन जाते हैं guys मैं ऐसा content लाता रहूँगा अगर आप help करना चाहते हैं suggestions देना चाहते हैं कि कौन सा content मिला हूँ किसके बारे में बात करूँ तो आप मुझे follow कर सकते हैं Instagram पे guys Instagram पे मैं बहुत सारी real time updates देते रहा था हूँ नई videos के बारे में बताता रहा हूँ जैसे मैं बताने वाला हूँ कि अनिंग video कब आने वाला है वो Instagram पे follow करेंगे तो आपको समझ में आ जागा आपको जो feedback वो सार आखो पर है keep it coming guys ऐसे ही होसल बढ़ाते रहेगा मैं अपना काम करता रहूँगा आपके सामने differentiating coordinate लाता रहूँगा जैस मैं चलता हूँ ऐसी वीडियो में फिर से मिलूँगा आप देख रहे हैं पीपोई मैं हूँ का शब्बाख है खुदा आफे साशे कल राम राम शेजन गुद्बाइब